सोकर उठने से रात तक सोने मैं क्या-kya करना चाहिए उसके सारे नियम है तो उस अब्याय की अनुसार हमेशा इसनान करने का सबसे अच्छा समय है कि उसमें उतने का यह हैं कि सारे-चार बजे का सब बजए तो आपकी सुविधा के अनसाराप करिए लेकिन इसनान हमेशा सुबह करना ही सबसे अच्छा होता ये क्यों होता है ये मैं अभी थोड़ी देर बाद बताने वाला शाम का भी इसनान होता है लेकिन वो रोगियों के लिए है कुछ खास भीमारिया दिनको है उनको शाम का इसनान बहुत अच्छा होता है लेकिन सभी स् में प्रश्ण पूछ लिया है कि अभी में इसनान की तो आज पूछ लिया विसनाना की, तो इन्हों पूछ लिया कि गरभ का सिनान या थेंडे पानी है ठेंडे पानी से मतलब जो सामानित आपमान का पानी है वही पानी से इसलान करना अच्छा होता है और अगर आपको कोई बहुत बड़ी मजबूरी है अगर स्वस्थ है शरी तो बिल्कुल भी गरम पानी से मतनाहिए नहीं तो बीमारी आएगी और आयुवेट में बहुत सकती के साथ एक सूत्र लिखा गया है बागवट्य सहिता में कि सिर के ऊपर गरम पानी अगर आपने डाला तो तैयार रहे एक सो तेईस रोग आपकी जिन्दगी में आएंगे बानसिक रोग भी हो सकते हैं और शारीरिक रोग इसलिए सिर के ऊपर थभी भी गरम पानी मत डाला वैसे तो गरम पानी से नहाई है मतने आपसे कैसा लेकिन आपका दिल नहीं मानता शरीर नहीं मानता आदत बुरी पढ़ गई है महराश्प्र के लोगों को यह बहुत बुरी आदत है गर्मी में भी गरम पानी से नहीं तो अगर आदत बुरी पढ़ गई है शरीर को लग गया है इसका तो आप ऐसा करिए कि गरम पानी शरीर के किसी बें अंग पर डालिए सिर को बचाईए इसकों सिर को डालने के लिए साही पानी रखिए साधरन पानी सिर और आख ये दोनों गरम पानी से बचने चाहिए क्यों बचने चाहिए कारण में बता देता है ये सिर और आख दोनों जो है ना कफ का इस्थान है हमारे शरीर में तीन दोश होते है ना वात पित और कफ तो ये जो सिर है सिर यहां सबसे सबसे ज्यादा कफ रहता है आख और सिर में सबसे ज्यादा कफ रहता है और कफ और गरम पानी की खतरनाथ दुश्मनी अगर गरम पानी दें तो कफ और तेजी से बलता है इसलिए सिर और आख दोनों को गरम पानी से बचाना चाहिए आखों को कभी भी धोना हो तो थंडे पानी से ही धोए दाकी शरीर को थोड़ा गरम पानी डालने तो चलेगा नहीं तो मेरा सुझाओ है कि गरम पानी डालिये ही मत थंडे पानी से ही ना आए आदत डाल दीजे श तोवपТ पानी रहे हल्का गरम पानी रहे घुंगुना पानी रहे बहुत गरम पानी उस समय भी अच्छा नहीं है शरीर के भी मैं भी टब का ठंडी से कोई संवन नहीं आपके दिमाह नहीं है बहुत बड़ी गैर समझ हनिएज हो तक ठंड समी सा ऐएगे सरग का पानी से पोष्ट बद्धता रहती है मल बद्धता रहती है कपजियत रहती है उनको ही सर्दी सबसे ज़्यादा होती है पानी का सर्दी से कोई संबंध नहीं है इसके इसमाने